हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं doctor Rishabh Prajapati UP from Nepal border से अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम आपको बवासीर के लिए एक नुस्खा बताने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है, ठीक है। अगर आप इसको घर पे ही तैयार करके अगर इसको आप इस्तेमाल करते हो तो आपका बवासीर कैसा भी हो, खूनी हो या बादी हो, ठीक है, चाहे कितना भी पुराना हो, हंड्रेड एंड वन परसेंट जड़ से ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो ज़रूरत है इसको जो है सही से तैयार करके इस्तेमाल करने की, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आपको नुस्खा बता देते हैं। दोस्तों, इसमें लेना है आपको जो है सौंठ, सौ ग्राम सौंठ लेना है, सौ ग्राम जीरा लेना है और सौ ग्राम जो है धनिया लेना है साबुत सब, ठीक है। अब इनको क्या करना है आपको जो है सबको अलग-अलग पाउडर कर लेना है, अलग सौंठ पाउडर कर लेना है, अलग से जो है जीरा पाउडर कर लेना है और अलग से जो है धनिया का पाउडर बना लेना है, ठीक है। <clears throat> अब इसको चाहे तो आप जो है एक ही में मिक्स कर दो और चाहे तो इसको अलग-अलग कांच के बर्तन में रखो, ठीक है। तो दोस्तों, एक बात और है कि अगर जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना दोस्तों, ठीक है। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। दोस्तों, हमको जो है यूट्यूब से कोई भी पैसा नहीं मिलता है, ठीक है। ये आपकी भलाई के लिए, आप लोगों की भलाई के लिए वीडियो हम बनाते हैं। जिससे बहुत ऐसे गरीब लोग हैं जिनके पास प्रॉब्लम है, ठीक है, और वो जो है दवा करा नहीं सकते हैं और अगर कहीं दवा कराने जाते भी हैं तो जो है ज़्यादा पैसा लगता है। तो ऐसे में ये नुस्खा हम डालते हैं ताकि इसका इस्तेमाल करके आप अपने प्रॉब्लम को घर पर ही ख़त्म कर सको, ठीक है। और दोस्तों, लाइक और शेयर करने का कोई भी पैसा नहीं मिल लगता है, ठीक है, कि आपका पैसा लगेगा। चैनल सब्सक्राइब करने का भी कोई पैसा नहीं लगता है, ठीक है, सब कुछ फ्री है। आप लाइक करते हो तो हमारा जो है मोटिवेशन बढ़ता है, ठीक है। शेयर करते हो तो किसी का भी भला हो सकता है आपके एक शेयर से। आप कहाँ वीडियो डाल दोगे, वो वीडियो कौन देखेगा, किसका भला हो जाएगा, कोई ठीक नहीं है, ठीक है। और अगर चैनल सब्सक्राइब करते हो तो दोस्तों हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता है, ठीक है। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करके जो है ऑल पर क्लिक कर दें, ठीक है। तो चलिए नुस्खे पर आते हैं। दोस्तों, सबको जो है आप पाउडर कर लें, ठीक है। अब अलग अलग अगर पाउडर आप करते हैं तो इस्तेमाल करने का तरीका ये रहेगा कि आप एक एक चम्मच तीनों में से पाउडर लेंगे, ठीक है। और अगर एक ही में मिला देते हैं तो तीन चम्मच पाउडर लेंगे, ठीक है। अब इसको जो है आपको रात में जो है एक एक चम्मच यानी तीन चम्मच पाउडर, ठीक है। तीनों में से एक एक चम्मच भी तीन चम्मच ले सकते हैं या एक ही में मिला करके फिर भी तीन चम्मच पाउडर लेंगे, ठीक है। डेढ़ गिलास पानी में रात को जो है भिगो देंगे, ठीक है। और सुबह जो है उसको खूब अच्छे से उबालेंगे। आधा गिलास पानी जो है जल जाए, ठीक है। एक गिलास जब रह जाए, इसको खाली पेट आपको लेना है, ठीक है। और इसको लेने के आधे घंटे बाद तक कुछ खाएंगे नहीं। और सेम प्रोसेस जो है रात को भी कर सकते हैं खाना खाने से पहले, ठीक है। सुबह में भिगो दें, रात को जो है उबाल लें और जो है उसको छान करके रात में जो खाना खाने से पहले ले सकते हैं, ठीक है। आपका कैसा भी बवासीर है, ठीक है, आप अगर 20 दिन भी सही से इस्तेमाल कर लेते हो तो भी आपको अच्छा रिजल्ट आएगा। और अगर जड़ से ख़त्म करना है तो दो महीने तक इसका इस्तेमाल करो, कैसा भी बवासीर होगा हंड्रेड एंड वन परसेंट जड़ से ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, ये पक्का है, ठीक है। और इसमें जो है आपको कुछ परहेज़ का ध्यान करना है, ठीक है। जैसे आप तली भुजी चीज़ें ना खाएं, मसालेदार चीज़ें ना खाएं, लाल मिर्च, गरम मसाला, मीट, मांस, ठीक है, इन सब चीज़ों का सेवन नहीं करना है। जब आप नुस्खा इस्तेमाल करते हो तो कोशिश करें कि एक हफ्ते तक कम से कम, ठीक है, दोनों टाइम खिचड़ी अगर खाएं तो बहुत बेटर रहेगा, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आप कोई भी ऐसा चीज़ खाते हो, ठीक है, तो जो है वो कब्ज बनाता है, कब्जियत वाली चीज़ खाते हो, बर्गर, पिज़्ज़ा, हेन तेन बाज़ार की बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मैदे से बनी चीज़ें खाते हो तो जो है सही से पच नहीं पाता है, आंत में जा कर के चिपक जाता है, तो पेट साफ नहीं होता है, तो उससे कब्ज होता है और कब्ज से जो है आपका बवासीर हो जाता है, ठीक है। <clears throat> तो परहेज़ का जो है ज़रूर ध्यान रखें, परहेज़ करें और ये नुस्खा जो है इस्तेमाल करें। और अगर ज़्यादा दिन से है हमारे यहाँ से दवा मंगाना चाहते हैं तो हम भी दवा जो है भेजते हैं कोरियर बाई पोस्ट से, ठीक है। आप हमारे यहाँ से भी दवा मंगा सकते हो, ठीक है। और बाकी अगर सेक्स में कोई प्रॉब्लम है, सेक्सुअल प्रॉब्लम है, जैसे लिंग टेढ़ा है, छोटा है, पतला है, सेक्स टाइमिंग की कमी है, पेशाब में धात जाता है, या जो है शीघ्रपतन की बीमारी है, या जो है वीर्य में शुक्राणुओं की कमी है, या शादी के दस बीस साल हो गए हैं बच्चे नहीं हो रहे हैं, ठीक है, या शुगर की वजह से आपका सेक्स पावर डाउन हो गया है, या ज़्यादा दिन से आप जो है हस्तमैथुन करके लिंग को बर्बाद कर लिए हैं, लिंग खड़ा ही नहीं होता है, ठीक है। तो इन सब बीमारियों की दवा हम पोस्ट से आपके घर तक पहुंचाते हैं। अगर आपको दवा मंगाना है तो वीडियो में हमारा WhatsApp नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। हमसे जो है आप दवा मंगा सकते हो whatsapp पर मैसेज करके, ठीक है। और अगर आपको दवा मंगाना है तो भी मैसेज करें, दवा नहीं मंगाना है तो मैसेज ना करें, ठीक है। और कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट करें, हम आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे, ठीक है। फालतू में whatsapp पर मैसेज ना करें, ठीक है। तो चलिए, ये नुस्खा है, इसको इस्तेमाल करिए और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.